हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे गुजराती पॉपुलर नाश्ता यानी कि instant Sev khamani. बहुत ही झटपट बन जाती है और जब भी कोई गेस्ट आए तो आप ये रेसिपी बना सकते हैं, सबको बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। तो Sev Khamani बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल ले लीजिए, उसके अंदर हमें ऐड करना है बेसन। बेसन यहाँ पे बारीक वाला ही यूज़ करना है। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप बेसन यूज़ किया है, आप कोई भी एक कटोरी का नाप ले लीजिए। उसके अंदर हम ऐड करेंगे दो चम्मच सूजी। उसके बाद अभी हमें ऐड करना है नमक एक चम्मच या स्वाद अनुसार। उसके बाद अभी हम ऐड करेंगे अदरक और हरी मिर्च की पेस्ट एक बड़ा चम्मच ऐड करना है। उसके बाद यहाँ पे नींबू का रस ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच। यहाँ पे चुटकी भर हींग ऐड कर देनी है बस। तो यहाँ पे मैंने मसाले कर दिए हैं। उसके बाद हमें ऐड करना है दो बड़े चम्मच चीनी। यहाँ पे चीनी तो ऐड करनी है क्योंकि Sev Khamani मीठी होती है। तो थ्री फोर्थ कप जितना पानी लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके हमें मिक्स करना है। ध्यान रखना है कि जो गुट बेसन के अंदर ना लम्स ना रहे, बहुत ही अच्छे से आपको एकदम स्मूथ बैटर बनाना है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके अच्छे से फेंटना है और आप देख सकते हैं उसकी जो कंसिस्टेंसी है यहाँ पे ऐसी होनी चाहिए, फ्लोरल वाली कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। बहुत ही पतला बैटर नहीं करना है और बहुत ही गाढ़ा थिक बैटर नहीं करना है। दस मिनट के लिए रेस्ट देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको एक स्टीमर के लिए जो आप पास कोई भी कटोरा, बाउल या फिर आप प्लेट ले लीजिए। तो यहाँ पे मैंने एक डब्बे का ढक लिया है मोल्ड के लिए, तो बस उसको मैंने ग्रीस कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हम दस मिनट हो चुके हैं तो बैटर भी एकदम रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे अभी उसको स्टीमर में ऐड करना है। उससे पहले हम एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें ऐड करना है इनो। तो यहाँ पे एक चम्मच इनो ऐड करना है, जो फ्लेवर भी का आता है, कोई भी फ्लेवर वाला नहीं लेना है। उसके अंदर हम एक चम्मच जितना पानी ऐड करेंगे और अच्छे से सा, जो सामग्री हमने डाली है लास्ट में, एक ही दिशा में हमें उसको फेंटना है, ध्यान रखना है। जैसे ही इनो अच्छे से मिक्स हो जाएगा, बैटर जो है वो डबल हो जाता है, देख सकते हैं आप। तो बस अभी हमें उसको जो हमने ग्रीस करके बाउल रेडी करके रखा है डब्बा, उसके अंदर ट्रांसफ़र कर लेना है। पहले ही से ही आपको स्टीमर गरम करके रखना है। जब आप इनो डालोगे उससे पहले ही आपको स्टीमर को गरम करके रखना है, वो बात का खास ध्यान रखना है। तो बस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे टीन में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो अभी हमें स्टीमर के अंदर उसको रख देना है। तो यहाँ पे अच्छे से एक बार टैप कर लीजिए। उसके बाद गैस की आंच यहाँ पे आपको मीडियम रखनी है। स्टीमर बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो 10 मिनट के लिए हमें उसको हाई फ्लेम पे स्टीम होने देना है। तो 10 मिनट तक आप उसको स्टीम होने देंगे। तब तक आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए। यहाँ पे बहुत ही अच्छे से ये स्टीम हो चुका है। तो अभी हम उसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, उसके बाद उसको निकालेंगे। यहाँ पे ये बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अभी हम उसको अनमोल्ड कर लेंगे। आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छे से ये फूला है, एकदम परफेक्ट ये स्टीम हुआ है।
तो बस यहाँ पे आपको कट कर लेना है और अच्छे से उसको मैश कर लेना है। आप देख सकते हो उसका जो फ्लफीनेस है बहुत ही बढ़िया आया है। तो instant Sev khamani के लिए परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ आप बनाएंगे तो आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। आपको चटनी के लिए इसमें से थोड़ा सा टुकड़ा जो है ढोकला का निकाल देना है, क्योंकि हम चटनी में भी यही यूज़ करेंगे। उसके बाद आप चाहे तो हाथ से मसल के भी उसको बारीक कर सकते हैं, लेकिन एक इवन टेक्सचर लाने के लिए आप उसको थोड़ा सा इस तरीके से कद्दूकस कर लीजिए तो एकदम दानेदार टेक्सचर आ जाएगा। तो यहाँ पे जो सारा ढोकला है उसको मैं इस तरीके से ग्रेट कर लूँगी। तो बस ये हमारा एकदम परफेक्ट मिश्रण जो है वो तैयार हो चुका है। इसी तरीके से आपको तैयार कर लेना है। तो एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। अभी हम उसके अंदर तड़का लगाना है। तो यहाँ पे कढ़ाई को गरम कर लीजिए। तीन बड़े चम्मच यहाँ पे पीनट ऑयल ऐड कर दीजिए। पीनट ऑयल से ही फ्लेवर ज़्यादा आता है। यहाँ पे दो बड़े चम्मच यहाँ पे आपको राई ऐड कर देनी है, क्योंकि यहाँ पे राई थोड़ी ज़्यादा ऐड करनी है। उसके बाद आप चार से पाँच करी पत्ता ऐड कर दीजिए। उसके बाद चुटकी भर हींग ऐड कर दीजिए। और हाँ, यहाँ पे आपको हरी मिर्च अपने टेस्ट के अनुसार ज़्यादा कम कर सकते हैं। अच्छे से तड़के को मिक्स करेंगे। बहुत ही अच्छे से तड़का हो गया है तैयार। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे काजू के टुकड़े करीब दो चम्मच जितना। उसके बाद थोड़े से किशमिश भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें उसको ज़्यादा नहीं पकाना है, तो बस अच्छे से एक बार सौते कर लीजिए। यहाँ पे दो बड़े चम्मच चीनी ऐड की है और यहाँ पे हम ऐड करेंगे आधा कप जितना पानी। और जैसे ही चीनी पिघल जाए तो उसके अंदर चुटकी भर नमक ऐड कर दीजिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और तो हमारा अभी जो तड़का है वो एकदम रेडी हो चुका है। तो हमने अभी जो खमनी बना के रखी है वो ऐड कर देनी है और अच्छे से उसको सौते कर लेना है। दो मिनट के लिए उसको पका लेना है ताकि जो मसाले की ये है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और यहाँ पे लास्ट में फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड कर दीजिए और हमारी जो Sev khamani है वो एकदम तैयार हो चुकी है। आप देखेंगे एकदम दानेदार टेक्सचर आ चुका है। तो बस खमनी तो रेडी हो चुकी है। चटनी बनाने के लिए आधा कप यहाँ पे फ्रेश धनिया ऐड करना है। उसके बाद यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्च ऐड कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे नींबू का रस एक बड़ा चम्मच ऐड कर दीजिए। चीनी ऐड कर दीजिए दो बड़े चम्मच, क्योंकि चटनी भी थोड़ी स्वीट होती है। नमक ऐड कर दीजिए और जो ढोकला हमने बना के रखा है वो भी ऐड कर दीजिए। उसके बाद हमें ऐड कर देना है आधा कप जितना पानी और उसको क्रश कर लीजिए। तो बस ये लीजिए हमारी जो Sev khamani की चटनी भी है ना वो भी तैयार हो चुकी है। तो ब्लेंड हो चुका है, तो हमारी चटनी तैयार है। तो आप उसे गर्मा गर्म instant Sev khamani के साथ ये चटनी सर्व कीजिए। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ऊपर से आपको ऐड कर देने हैं यहाँ पे अनार के दाने और थोड़ी सी सेव और साथ में चटनी। तो बस तैयार हो चुकी है आपका नाश्ता। तो जब भी कोई मेहमान आए और कुछ भी चटपटा खाने का मन है तो आप ये रेसिपी को ट्राई कीजिए। मिलती एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।